Deep Sanskrit Classes में आपका स्वागत है। हिंदी व्याकरण में अनेकार्थी शब्द का बहुत अधिक महत्व होता है। यह उपयोग के आधार पर शब्दों के महत्व को दर्शाता है, क्योंकि प्रयोग के अनुसार विभिन्न परिस्थिति में भिन्न भिन्न अर्थ को यह प्रकट करता है, इसलिए यह अनेकार्थी शब्द कहलाता है। जैसे अंक, अंक मीन्स गोद और इसका दूसरा मीनिंग संख्या होता है, उसे कितने अंक प्राप्त हुए। अंबर वस्त्र और अंबर मीन्स आकाश। अर्थ धन, मतलब व्याख्या, व्याख्या के अर्थ में भी इसका उपयोग करते हैं। अली भंवरा, सखी कोयल आदि, आरंभ वगैरह। आम सामान्य और एक फल का नाम भी है आम, जैसे आम आदमी की तरह, तो सामान्य के अर्थ में है। उत्तर जवाब और उत्तर एक दिशा का भी नाम होता है। पृष्ठ मतलब पीठ, पन्ना पीछे का भाग, इन सभी अर्थों में पृष्ठ का प्रयोग किया जाता है। मत राय, संप्रदाय, मनाही। मांग चाह, बालों के बीच बनाई रेखा और मांग मतलब डिमांड। माल माला, धन संपत्ति, पंक्ति। मुद्रा सिक्का, रूप मुख का भाग। रंग वर्ण, प्रेम, अभिनय का स्थान, दशा। वार प्रहार, दिन और आक्रमण। आराम बगीचा, सुख चैन के लिए भी आराम शब्द का प्रयोग होता है। कनक मीन्स सोना और एक कनक का दूसरा मीनिंग भी होता है जिसका मीनिंग है धतूरा। कर हाथ, टैक्स, सूर, किरण। कल बीता हुआ कल, आने वाला भी कल, चैन के लिए भी कल और मशीन के लिए भी कल ऊर्जा का प्रयोग होता है। कुल मतलब वंश, कुल मतलब सब। गति मीन्स चाल, दशा और मोक्ष। घन हथौड़ा, घन मीन्स बादल और घन मतलब घटा, आकाश में घन छाया हुआ है। तीर मीन्स बान, तीर मीन्स तट, नदी का तट, किनारा। पत्र चिट्ठी, पत्ता समाचार पत्र। पद चरण, ओहदा कविता का चरण, कविता के एक पार्ट के लिए भी हम लोग पद शब्द का प्रयोग करते हैं।
वर, वर मीन्स दुल्हा, वर मीन्स श्रेष्ठ और वर मीन्स वरदान के अर्थ में भी इसका प्रयोग होता है। विषम, विषम मीन्स भयंकर, विषम परिस्थिति आई हुई है। कठिन, जो सम न हो। विधि, ब्रह्मा, रीति और कानून, यहाँ की विधि व्यवस्था अभी ठीक नहीं है। सोना, स्वर्ण, शयन। स्वर्ण मीन्स सोना, गोल्ड एंड शयन मीन्स स्लीप। सूत, धागा, सारथी। हल मीन्स समाधान। हल मीन्स खेत जोतने का यंत्र जो ट्रैक्टर और बैल के द्वारा भी चलाया जाता है। हार मीन्स माला, हार मीन्स हार जाना, पराजय। हरि मीन्स विष्णु, सिंह, सर्प और बंदर। हीन बुरा और बिना। श्रुति मीन्स वेद और कान। आप सब्सक्राइब कर लें, अपने मित्रों को भी शेयर करें ताकि यह उपयोगी वीडियो उन सभी के लिए भी लाभप्रद हो सके। धन्यवाद।